जय हिंद दोस्तों, ईवीएस की प्रैक्टिस सीरीज़ में आपका स्वागत है और ये प्रैक्टिस सीरीज़ आपको कई टीचिंग एग्जाम्स में हेल्पफुल होने वाली है। तो जितने बच्चे इससे कॉन्टीन्यूसली बने हैं, आप कॉन्टीन्यूटी बनाए रखें अपना, ओके, ताकि ये आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहे आगे भी, ठीक है। इसका टारगेट है कि 20 वीडियोज़ आएँ। अभी आपका टेंथ वीडियो आज आ रहा है, उसके बाद और 10 वीडियोज़ आएंगे। चैनल को आप सब्सक्राइब कर लो अभी तक अगर नहीं किया है, और वीडियो अगर अच्छा लगता हो तो वीडियो को लाइक भी किया करो, ठीक है। चलो देखते हैं अपना पहला question. Himalayan mountain range are an example of which of the following mountains. तो हिमालयन माउंटेन रेंज किस तरह के पर्वत का एग्जाम्पल है? ब्लॉक माउंटेन्स का, फोल्ड माउंटेन्स का, रेजिडुअल माउंटेन्स का, या फिर नन ऑफ दीज। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सेकेंड, फोल्ड माउंटेन्स यानी कि वलित पर्वत। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। The other name of Yarlung Tsangpo river in India is. Yarlung Tsangpo नदी इंडिया में किस नाम से जाना जाता है? गंगा, सिंधु, ब्रह्मपुत्र या फिर महानदी। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? थर्ड, ब्रह्मपुत्र। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Which of the following desert can be found between China and Mongolia? China और मंगोलिया के बीच में कौन सा डिजर्ट यानी कि मरुस्थल पाया जाता है? तो पहला है तकला मकान मरुस्थल, या फिर दूसरा गोबी मरुस्थल, या फिर तीसरा गुरबन डुगुट मरुस्थल, या फिर चौथा दश्त ए कावीर। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सेकंड, गोबी मरुस्थल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दुनिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है? नील है, अमेज़न है, ब्रह्मपुत्र है या फिर कांगो है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? फर्स्ट, नील। ठीक है, ये मैक्सिमम लोगों को पता ही होगा। नेक्स्ट देख लेते हैं। निम्नलिखित उष्णकटिबंधीय चक्रवात नामों का मिलान उनके संबंधित स्थानों से कीजिए। तो कौन सा किससे संबंध करता है ये आपको बताना है। विली विली ये कहाँ पे बोला जाता है? ये आपका बोला जाता है ऑस्ट्रेलिया में। तूफान कहाँ पे बोला जाता है? ये बोला जाता है आपका अमेरिका में। फिर थर्ड में क्या दिया है? चक्रवात। चक्रवात आपके भारत यानी कि इंडिया में बोला जाता है। टाइफून जापान में बोला जाता है। तो इसका करेक्ट क्या हो जाएगा? फर्स्ट वाले में सारे सही दिए हुए हैं, तो ये आपका करेक्ट ऑप्शन हो गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। In a food chain of grassland ecosystem the top consumers are, top consumers कौन से होते हैं? यानी कि सबसे शीर्ष उपभोक्ता के बारे में बताना है। हार्बीवोरस होते हैं, कार्निवोरस होते हैं, बैक्टीरिया होते हैं, या फिर ईदर कार्निवोरस और हार्बीवोरस। तो ये होते हैं कार्निवोरस यानी कि मांसभक्षी। ठीक है, तो आपको इकोसिस्टम का पूरा अगर फूड चेन के बारे में पता होगा तो ये भी पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Tropical grasslands are known as, tropical grasslands कौन से हैं इनमें से? स्टेपिस है, प्रेयरीज है, सवाना है या फिर नन ऑफ द अबव है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? थर्ड, सवाना। कहाँ पे पाया जाता है ये घास का मैदान? ये आपका पाया जाता है अफ्रीका में। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं, the boundary line between the India and China is called. तो जो सीमा रेखा है भारत और चीन के बीच में, तो उसका क्या नाम है? Radcliffe line, line of control, Palk Strait या फिर मैकमोहन लाइन। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? फोर्थ, मैकमोहन लाइन, मैकमोहन रेखा। ओके, नेक्स्ट समझते हैं, Which statement is correct about desert. Desert के बारे में इनमें से कौन सा कथन सही है, यानी कि मरुस्थल के बारे में। पहला है these may be hot और कोल्ड, ये, अ, ठंडे और गर्म दोनों हो सकते हैं। Plants do not adapt in desert, या फिर तीसरा day and night are always hot in desert, या फिर चौथा deserts are not affected by human activities. तो देखो इसमें से करेक्ट आपका पहला ही है, these may be hot और कोल्ड, यानी कि डिजर्ट आपका गर्म होता है दिन के समय और रात के समय ठंडा हो सकता है, तो ये ठंडा और गर्म दोनों होता है। दूसरा गलत क्यों है? बोल रहा है कि plants do not adapt in desert, तो प्लांट्स तो डिजर्ट में होते हैं, वहाँ के सिचुएशन को अडेप्ट कर लेते हैं, अनुकूल उसके हो जाते हैं, तो प्लांट्स तो होते हैं। थर्ड बोल रहा है कि day and night are always hot in desert, तो हमेशा तो हॉट नहीं होता, हमने पहले ही समझ लिया कि दिन में गर्मी और रात में ठंडी होती है। फोर्थ क्या है, desert are not affected by human activities, तो ह्यूमन एक्टिविटीज से अफेक्ट होता है, ठीक है, प्रभावित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, in which continent is the Sahara desert located. Sahara desert आपका कहाँ पे है? एशिया, यूरोप, अफ्रीका या फिर ऑस्ट्रेलिया। तो ये आपका है थर्ड अफ्रीका में, ठीक। ये तो बहुत कॉमन क्वेश्चन है, मैक्सिमम लोगों का ये भी सही हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which constellation is known as the Saptarishi. Saptarishi इनमें से कौन कहलाएगा? उर्सा मेजर या फिर कैनिस मेजर या फिर स्मॉल बियर या फिर ओरियन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फर्स्ट उर्सा मेजर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन समझते हैं, the solar system was discovered by dash and he was from dash. Solar system किसके द्वारा डिस्कवर किया गया था और वो कहाँ से थे? केपलर जर्मनी से थे, गैलीलियो गैलीली इटली से थे, या फिर टॉलमी मिस्र से थे, या फिर निकोलस कॉपरनिकस पोलैंड से थे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा निकोलस कॉपरनिकस, ये थे पोलैंड से, ठीक है। इन्होंने ही सौर प्रणाली की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, the first spaceship sent out of the solar system was. तो सोलर सिस्टम के बाहर सबसे पहला स्पेसशिप कौन भेजा गया था? चंद्रयान टू, मंगलयान या फिर पायोनियर वन या फिर चौथा पायोनियर टेन। तो सबसे पहला जो स्पेसशिप था ये था पायोनियर वन, तो थर्ड हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट देख लेते हैं, some planets of solar system are given below. कुछ प्लैनेट्स के नाम दिए हैं, Venus, Mars, Earth, Jupiter, Saturn, यानी कि शुक्र, मंगल, पृथ्वी, Brihaspati, Shani. Arrange them according to their size, size के अकॉर्डिंग अरेंज करना है स्मॉल से बिग। तो इसमें से सबसे स्मॉल कौन सा हो जाएगा? मार्स हो जाएगा, यानी कि बी वाला। फिर आ जाता है वेनस, यानी कि ए।
फिर अपना अर्थ यानी कि सी, फिर आ जाता है सैटर्न, देन जुपिटर। तो इसका करेक्ट जो सीक्वेंस है ये दिया हुआ है, किसमें दिया है, ये फर्स्ट में दिया है, ठीक है। तो पहला हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। The first Indian communication satellite was, सबसे पहला इंडियन कम्युनिकेशन सैटेलाइट आर्यभट्ट था, भास्करा वन था, या फिर एप्पल, या फिर चंद्र चंद्रयान वन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एप्पल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। The name of space shuttle which carried the Indian born Kalpana Chawla into space was, तो कौन सा था? कोलंबिया, चैलेंजर, या फिर तीसरा अटलांटिस, या फिर एंडोवेयर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फर्स्ट कोलंबिया। तो फर्स्ट वाला है फोर्थ में, ठीक है, तो फोर्थ हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन को समझते हैं। In the context of Indian space research Vyommitra is the name of, Vyommitra किस चीज़ का नाम है? India's first man first man Mars mission, या फिर दूसरा एन इंडियन स्पेसक्राफ्ट, या फिर तीसरा एन इंडियन रोबोट, या फिर चौथा अ न्यूली फाउंड एस्ट्रॉइड। तो ये है एन इंडियन रोबोट, यानी कि एक भारतीय रोबोट, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन को समझते हैं। Jovian planets are represented as the planets, Jovian planets यानी कि जोवियन ग्रहों को किन ग्रहों के रूप में दर्शाया जाता है? Between inner and outer planets, या फिर दूसरा आफ्टर एन एस्ट्रॉइड बेल्ट, या फिर तीसरा between sun and the belt of asteroids, या फिर चौथा प्लैनेट्स आफ्टर अर्थ। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आफ्टर एन एस्ट्रॉइड बेल्ट, यानी कि जो आउटर प्लैनेट होते हैं वही क्या कहलाते हैं? जोवियन प्लैनेट्स कहलाते हैं, ठीक है। Next question, the satellite is used for communication is called, कौन सा सैटेलाइट कम्युनिकेशन के लिए यूज किया जाता है? तो संचार के लिए प्रयोग में लाया जाने वाला उपग्रह पोलर सैटेलाइट, या फिर एस एल वी, या फिर जियो स्टेशनरी सैटेलाइट, या फिर I R S one A. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा third geo stationary satellite. Next question देख लेते हैं। Which astronaut of Indian origin holds the record of the maximum number of space walks seven times by a female? तो कौन सी थी? कल्पना चावला, या फिर मौमिता दत्ता, या फिर स्वाति मोहन, या फिर सुनीता विलियम्स। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Fourth, Sunita Williams. ओके, तो यहाँ पर आपके हो जाते हैं ट्वेंटी क्वेश्चंस कंप्लीट। EVS की प्रैक्टिस सीरीज ऐसे ही कंटिन्यू चलती रहेगी और इसके साथ साथ एक सीडीपी की भी प्रैक्टिस सीरीज आने वाली है जो कि सिर्फ और सिर्फ यूपी टेट के लिए ही रहेगी, ठीक है। तो यूपी टेट के लिए जितने लोग प्रिपेयर कर रहे हो तो आप उस प्रैक्टिस सीरीज से जुड़ सकते हो, क्योंकि वो एग्ज़ाम भी नज़दीक आने वाला है, तो वहाँ पे भी मेन सेलेक्टेड क्वेश्चंस ही होंगे। ओके, तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।